Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Sudhir Raj ji,
जी सर, जी सर।
आ- आप कंसेप्ट बताएँ प्लीज।
हाँ सर, कंसेप्ट तो क्या बोलते हैं बिल्कुल क्लियर और साफ है, और कंसेप्ट में तो कहीं कोई दिक्कत है ही नहीं। और अब तो कंसेप्ट बताने वाले बहुत लोग आ गए हैं, और इतने लोग आ गए हैं कि थोड़े समय में हमारे जो अच्छे दिन हैं वो स्टार्ट हो जाएँगे, बल्कि हो चुके हैं। क्योंकि इस जगह जहाँ हम बैठे हैं और जहाँ लोगों को अभी मोबाइल चलाना भी नहीं आता, वहाँ एक सौ तिरासी लोग तो अभी भी हैं, और हर एक व्यक्ति परिवार से जुड़ा हुआ है, पांच सात आदमी और भी पीछे पीछे सुनते हैं, तो लगभग संख्या सात सौ आठ सौ आराम से होती है हमारी जब हम कंसेप्ट बताते हैं। और इसके अलावा लोग, आधे लोग नए जुड़ते हैं और आधे लोग पुराने होते हैं, तो लगभग तीन हजार लोग ऐसे होते हैं जो नए होते हैं और जो अलग-अलग मीटिंग में जा भी रहे हैं। आठ महीने के अंदर पूरी दुनिया में इससे तेजी से लोग सिर्फ भारत में जुड़ सकते हैं, और वो भी समण, क्योंकि उनके खून के अंदर और उनके जीन के अंदर पहले से ही जुड़ने की सारी की सारी भावना है। और देश से क्या, विदेश से क्या, घर से क्या, जहां भी हमारा समण संघी होगा, समण संघ में रहने वाला व्यक्ति जो हमारा S C, S T, O B C है, वो बहुत तेजी से जुड़ेगा अगर उसको वो पुरानी चीज मिल जाए जो उसके बाप दादाओं की है, जो दादा दादी की है, जो परदादा परदादी की। और ये पुरानी जो चीज है ये बहुत कमाल की है। इस पुरानी चीज को कैसे खराब किया जाता है, कैसे खराब नहीं किया जाता है, अगर एक उदाहरण आप समझ लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि पूरे भारत में पुराने समय में कोई भी समण भिखारी नहीं था और भिखारी शब्द भी नहीं था। यानी भिखारी शब्द हमारा पुराना इतिहास का है ही नहीं, पाली का है नहीं, बुद्ध से पहले का कोई शब्द नहीं मिलता जिसमें भिक्खा लिखा हो या भिखारी लिखा हो या भीख लिखा हो। मांगने वाला जो होता था उसको बोलते थे याचक, याचक बोलते थे, और याचक याचना करता था। पुराना शब्द याचना है, कहीं बैठना है, उठना है, खाना है, पीना है तो याचना करते थे। मगर हमारे लोग याचना नहीं करते थे, हमारे लोग सिर्फ याचना करते थे माता पिता से कोई बात कहने के लिए, कुछ करने के लिए, मगर कुछ मांगने के लिए कोई याचना नहीं होती थी। ये जो मांगने वाले लोग आए हैं, आपने कहानियों में, किस्सों में सुना होगा, एक गरीब ब्राह्मण फलाने दरवाजे पर खड़ा, एक गरीब ब्राह्मण याचक उस गांव में था, एक याचक गरीब ब्राह्मण, और याचक गरीब ब्राह्मण की कथाएं सब जगह मिलेंगी।
तो देने वाले कौन थे? देने वाले थे सेठ समण, यानी हम लोग सेठ समण थे, सेठी लोग हुआ करते थे, हम लोग समण थे। हमारे एक साथ, हमारे साथ में कभी याचक शब्द नहीं लगा। एक याचक समण की कोई कहानी नहीं मिलती कहीं। आप पूरी इतिहास को उठा के देख देख लीजिए, हमेशा याचक ब्राह्मण मिलेगा, ब्राह्मण मिलेगा, समण यानी हम लोग नहीं थे। तो ये भिखारी शब्द कैसे आया, ये बड़े कमाल की बात है, क्योंकि जो भिक्खु लोग हुआ करते थे, भिक्खु का मतलब होता था जो भ्रमण करते समय भिक्का, यानी भिक्का का मतलब है जो दिखा देते थे, भ्रमण करते हुए जो देखना सिखाते थे, जो भ्रमण करते समय दिखा देते थे, पढ़ना सिखाते थे, दीक्षा देते थे, उनको भिक्खु बोलते थे, उनको भिक्खुणी बोलते थे। उनका काम था, ये बुद्ध ने सिस्टम बनाया बहुत बाद में जाके, समण के इतिहास के बाद में जाके, कि जो लोग ट्रेंड टीचर किए वो लोगों को पढ़ाया करते थे, दिखा दिया करते थे और भ्रमण करते हुए दिखा देते थे। तो भ्रमण करते हुए दिखा देना मतलब उनको भिक्खु कहने लगे और भिक्खुणी कहने लगे। ये लोग कभी भी खाना नहीं मांगते थे, पहले पढ़ाते थे, फिर किसी ने दे दिया खाना तो खाते थे, और कितना खाना जितना खा लें उस दिन बस, शाम का खाना भी नहीं खाते थे। इनका इतना मान सम्मान था, इतना मान सम्मान था कि जो बाद में जो राजशाही लोग आए, राजा भी आए, चाहे सम्राट अशोक जैसे राजा आए, वो भी अपने स्थान से उतरकर इनका मान सम्मान किया करते थे। ये आदर उनको तब से मिला हुआ है, ये नाम इनको तब से मिला हुआ है, भिक्खु और भिक्खुनी। क्योंकि सारा कुछ चला गया, चला कैसे गया कि जो संघं शरणं गच्छामि, यानी संघ की शरण में जाने का जो हमारा डेली का नियम होता था, और डेली हम याद करते थे कि संघ में रहेंगे, संघ की शरण में जाएँगे, संघ के साथ रहेंगे, वो संघ का शरण का हमारा काम खत्म हो गया, हमसे भूल गए और कुछ लोग संघ को लेके चले गए। तो संघ चला गया तो भिक्खु और भिक्खुणी भी चले गए। तो मांगने की परंपरा, लोगों के यहाँ जाने की परंपरा थी नहीं, मगर पढ़ाने की परंपरा थी। तो जो लोग पढ़ाया करते थे उनको खाना दिया करते थे। बाद में जब पढ़ाई भी चली गई तो खाली खाना रह गया, फिर वो दरवाजे पर खड़े होते थे, खाना मिलने लगा, और ये खाना भिक्खु से भिक्का बन गया और भिक्का से भिक्षा बन गया और भिक्षा से भिखारी बन गया। ये सिस्टम आ गया, ये सिस्टम पूरा बना। ये बात मैं यहाँ आज कंसेप्ट में आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कोई लंबा चौड़ा तगड़ा आदमी हो, जिसके दोनों हाथ पैर ठीक हों, जिसका दिमाग ठीक काम करता हो, जो शरीर से पूरी तरह सक्षम हो, जो परफेक्ट हो एकदम शरीर से, चाहे बूढ़ा हो या जवान हो, और उसको आपको खत्म करना हो, उसे खत्म करना हो तो उसे कभी काम मत करने देना।
उसको दो रोटी फ्री की देते रहना, जिसे आज भीख बोलते हैं। और अगर उसको दो रोटी फ्री की मिलती रहे तो उसको कुछ और नहीं चाहिए, वो हाथ पर नहीं हिलाएगा और वो धीरे धीरे खत्म हो जाएगा, मर जाएगा। यानी कोई मांगने आपसे आए और आपने उसे दे दिया तो आपने उसकी मदद नहीं की, आपने तो उसको मौत के कगार पे लाके खड़ा कर दिया, क्योंकि जिसको मांगने की आदत पड़ जाती है वो कभी स्वावलंबी नहीं हो सकता और वो कभी किसी बड़ी बात के लिए सोच भी नहीं सकता। वो सिर्फ़ ये सोचेगा कि आज दो रोटी उसे कहाँ से मिल जाए और कैसे मिल जाए। ऐसे मांगने वाले सड़क पर हमारे हज़ारों लाखों लोग लाखों लोग पैदा कर दिए जिनके हाथ पर पूरी तरह से ठीक है। और अब तो हमारे बच्चों को भी वो आदत लगा दी कि वो स्कूल में खाने को कटोरा लेके मांगने की लाइन में लगे रहते हैं। इससे पूरा पूरा समाज जो है जिसका स्वावलंबन खत्म हो गया, जिसकी पास में ये बात खत्म हो गई कि वो मांगने के अलावा कुछ और भी कर सकता है, तो वो मांगने का ही सोचने लगा और वो और ऑलमोस्ट खत्म सा होता जा रहा है। ठीक यही जो आदत है, ये आदत मांगने की और देने की हमारे जो क्रांतिकारी लोग आए, जिन्होंने उनतीस लाख संगठन बनाए और चार लाख एक्टिव संगठन बनाए, उनके अंदर भी ये आदत आ गई। शुरू में तो वो बड़ा क्रांति करने के लिए आए, मगर बाद में उन्होंने मांगना सीख लिया। अब उन्होंने लोगों को जोड़ना कम कर दिया और पर्ची और जो उनकी रसीद है उसको लेकर वो ज़्यादा बात करने लगे और देने वाले उनको देने लगे। हम देते गए, देने वाले देते गए और लेने वाले लेते गए, तो लेने वाले ये भूल गए कि उनका काम क्या है। उनको सिर्फ़ एक चीज़ ध्यान रही कि लेना कैसे है, और वो हर साल, यानी अभी जैसे नवंबर के महीने तक उन्होंने लिया हमसे और नवंबर के बाद दिसंबर में खर्च कर दिया, तो अब वो मार्च के महीने में आएँगे। वो जनवरी में नहीं आएँगे, वो फरवरी में नहीं आएँगे, वो मार्च के महीने में आएँगे, फिर रसीद बुक लेके आएँगे चौदह अप्रैल का इमोशनल बाबा साहब का जन्मदिन मनाने के लिए, और सारे आएँगे। और चौदह अप्रैल तक पूरा अप्रैल में ये फ़ंक्शन करने के बाद में फिर कुछ धम के लोग आएँगे जो बुद्ध पूर्णिमा के लिए आएँगे, फिर उसके बाद चले जाएँगे। फिर वो जून जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर तक नहीं आएँगे, फिर अक्टूबर में आएँगे। और अक्टूबर के बाद फिर वो इकट्ठा करेंगे, तो साल में वो दो बार आते हैं लेने के लिए, कई बार तीन बार आते हैं। उनको पता है कि रोज रोज कोई पैसा नहीं देगा, प्रश्न पूछ लेगा, तो साल में एक बार देना आसान होता है। तो उन्होंने आसामियाँ बनाई हुई हैं, वो टारगेट बनाए हुए उन्होंने, उन्हें नाम याद रहते हैं किससे पैसा लेना है, कौन कितना पैसा पिछली बार दिया था और कितनी बार देता है। ये मांगने का और खाने का, यानी भिखारी होने का एक नया सिस्टम है। अगर आपका कोई मित्र, आपका कोई दोस्त, कोई बहुत बढ़िया भाई, आप जिससे बहुत प्यार करते हैं और वो शराबी हो जाए, और आप उसको पैसा देने लगे तो आप उसकी मदद नहीं कर रहे हैं, आप तो उसकी शराब का बढ़ावा दे रहे हैं, वो तो मर जाएगा। क्योंकि अगर आप उसे प्यार करते हैं तो उसकी शराब बंद करनी है और शराब बंद करने के लिए उसका पैसा बंद करना है। जब शराब नहीं पिएगा तो होश में आएगा, जब होश में आएगा तो फिर वो काम सही करेगा, उसका शरीर काम ठीक करेगा। ऐसे ही जो लोग dr Ambedkar को प्यार करते हैं या जो प्रबुद्ध भारत बनाना चाहते हैं, उनको ये समझना चाहिए कि जैसे जैसे वो dr Ambedkar की बात को फॉलो करने के लिए, काम करने के लिए, उनकी बात मानने के लिए पैसा दे रहे हैं, वैसे वैसे dr Ambedkar मर रहे हैं। गूंज बहुत दिखाई देती है जोर जोर से, बाबा साहब Ambedkar तुम्हारा मिशन अधूरा हम करेंगे पूरा, या प्रबुद्ध भारत हम बनाएंगे, या दस करोड़ बौद्ध बनाएंगे, या एक करोड़ बौद्ध बनाएंगे, या हम ऐसा करेंगे या वैसा करेंगे। पोस्टर नारे बहुत हैं, मगर हकीकत में जो बाबा साहब Ambedkar का काम था, क्या काम था मेन उनका? उनका काम था अधिकार लेके आना और हमारे लोगों को अधिकार देना, ये उनका मेन काम है। वो काम तो खत्म हो रहा है। जितने भी अधिकार वो लेके आए थे वो तो सारे चले गए, कुछ कोर्ट लेके चली गई, कुछ जो हमारे कानून बनाने वाले लोग थे वो लेके चले गए, कुछ इंप्लीमेंट नहीं होते। तो पता कैसे चलेगा कि हमारे सारे अधिकार जा चुके हैं। हम संगठन बहुत हैं, इकट्ठा बहुत हैं, मगर हमारी नौकरियां चली गई। यानी एक ले दे के हमारे पास में नौकरी का रोजगार था, ना हमारे पास जमीन, ना हमारे पास जायदाद, ना हमारे पास दुकानें, ना हमारे पास में विदेशों में कहीं कोई जगह है, ना हमारे पास में फैक्ट्री है, ना इंडस्ट्री है, ना बहुत हायर एजुकेशन है, ना इंस्टीट्यूट है, ना यूनिवर्सिटी है, ना कॉलेज है, कुछ नहीं है हमारे पास में। ले दे के थोड़ी सी सरकारी नौकरी, थोड़ी सी कितनी, एक तो सरकारी नौकरियां वैसे ही बहुत कम है, टोटल दो करोड़ नौकरियां हैं पूरे भारत में जो सारी मिलाकर हैं, और दो करोड़ में आप समझ सकते हैं कि प्राइवेट का जो सेक्टर का हिस्सा है वो मैक्सिमम है, और सरकार का लगभग अस्सी परसेंट हिस्सा जा चुका है, क्योंकि कुछ को वीआरएस दे दिया, कुछ को सीआरएस करके निकाल दिया, बाकी डिपार्टमेंट ही भेज दिए। ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। आरक्षण तो रहेगा पर नौकरी है ही नहीं तो मिले कहां से। अब आप ये नहीं कह सकते कि बीएसएनएल में आपको नौकरी चाहिए, क्योंकि बीएसएनएल तो बंद होने के कगार पर है। अब आप ये नहीं कह सकते कि बैंक में आपका रिजर्वेशन पूरा होना चाहिए, क्योंकि बैंक तो बिक चुके हैं। आप ये नहीं कह सकते कि ए, जो एयर इंडिया है उसमें आपकी नौकरी पूरी होनी चाहिए, क्योंकि एयर इंडिया तो बिक गया है। रेल भी हाथ से जा रही है, जिसमें साढ़े तीन लाख कर्मचारी और एक लाख कर्मचारी हमारा अपना है, ज्यादा भी हो सकता है। तो ये जब सारे के सारे आरक्षण रहने के बावजूद भी नौकरी नहीं मिलेगी तो हम करेंगे क्या, खाएंगे क्या, पिएंगे क्या? बाबा साहब ये अधिकार लेके आए थे हमारे लिए कि हमारा रोजी रोटी का जुगाड़ रहे और हम आगे बढ़े। तो शिक्षा हमारी बाबा साहब लेके आए थे, तो शिक्षा हमारे हाथ से गई।
जो कॉलेज है वो प्राइवेट खुलने लगे, प्राइवेट हो गए, अब स्टेट कॉलेज नहीं चलाती। जो कॉलेज थोड़े बहुत बचे हैं उनमें बच्चे ज़्यादा हैं, उसमें एडमिशन नहीं होता। सरकार ने पूरे बच्चों को पढ़ाने का कभी इंतज़ाम किया नहीं और हम आपस में लड़ते रहते हैं कि तेरे बच्चे रिजर्वेशन से आगे और तेरे बच्चे नहीं, जबकि स्टेट की ड्यूटी होती है कि वो सारे के सारे बच्चों को पढ़ाए। और जो पढ़ाने लायक हैं उनकी शिक्षा महँगी कर दी है। डॉक्टर एक करोड़ में बनता है, इंजीनियर पचास लाख में बनता है, एमबीए एक करोड़ में होती है, पचास लाख में होती है। चलो कोई आदमी घर बेच के इसको कर भी ले तो नौकरी कहाँ करेगा? हॉस्पिटल सारे प्राइवेट होने वाले हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में नौकरी है नहीं, कॉलेजों में नौकरी दे दे नहीं रहे हैं, लेटरल एंट्री आ चुकी है और छोटी मोटी जो नौकरियाँ हैं उन पे एडॉक बेसिस पे, ठेकेदारी पे या आउटसोर्सिंग पे आ रहे हैं, यानी कि सरकारी नौकरी खत्म है। तो जिसको पचास हज़ार रुपये मिलता है, जिसको एक लाख रुपए मिलता है, उसको दस हज़ार रुपये मिलेगा, दस हज़ार में करेगा क्या, क्या खाएगा, क्या बच्चों खिलाएगा? और पढ़ाने की तो बात छोड़िए, तो खुद पढ़ लेगा तो बच्चों को नहीं पढ़ा सकता, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए। दस हज़ार रुपये में क्या बच्चों को पढ़ाएगा, बीस हज़ार में क्या बच्चों को पढ़ाएगा? महँगाई बहुत ज्यादा कर दी गई है। तो पढ़ाई बाबा साहब जो लेके आए थे वो बंद है। थोड़े समय बाद में ये जो रिजर्वेशन है जिससे एमएलए एमपी बनते हैं, ये सबसे लास्ट में खत्म होगा, ये भी खत्म हो जाएगा। ऑलमोस्ट तो खत्म ही है क्योंकि वो कुछ बोलते नहीं है और बाकी भी ये खत्म हो जाएगा। तो जितने अधिकार बाबा साहब लेके आए थे ऑलमोस्ट सारे के सारे लगभग वो जा चुके हैं, जा चुके हैं, कमजोर पड़ चुके हैं, खत्म हो चुके हैं। सरकारी नौकरियों में जो सरकारी लोग काम कर रहे हैं वो आखिरी सुल्तान है सरकारी नौकरियों के। इसके बाद में सरकारी नौकरियों में हमारे लोग देखने को मिलेंगे नहीं, ठीक वैसे जैसे बाबा साहब Ambedkar के समय से पहले थे या बाबा साहब Ambedkar के समय थे जब बाबा साहब Ambedkar पढ़ रहे थे। तो सारे अधिकार चले जाएँगे। तो कुछ लोग शायद ये सोच रहे हैं कि उन्होंने कोठी बना ली है, बंगला बना लिया है, किराया आ रहा है, पैसा आ रहा है, अच्छी पेंशन आ रही है, तो पेंशन दस पंद्रह साल तब तक जिएँगे तब तक पेंशन है। और रही कोठी और बंगले, तो मैं स्पष्ट यहाँ बता दूँ कि सम्राट अशोक के समय हम सब चीजों के राजा थे। राजा हम थे क्योंकि सम्राट अशोक समण था, सेनापति हम थे क्योंकि समण सेनापति था, सेना में हम थे क्योंकि सारी सेनापति समण लोगों की थी। पत्थर जो सम्राट अशोक ने लिखवाए वो हमने लिखे क्योंकि लिखे हुए पढ़े लिखे लोग हम थे, पढ़ लिखकर हमने पत्थरों पर सबसे पहले अक्षर बनाए, हमने लिखे, तो पढ़ने वाले भी हम थे। तो हम तक्षशिला यूनिवर्सिटी जैसे वैद्य थे, वहाँ चिकित्सक थे, डॉक्टर थे, तो सुदत्त जैसे हम लोग बहुत बड़े व्यापारी रहे हैं, जिन जो सिल्क रूट जिन्होंने पैदा किया और उत्तरांचल उत्तरापथ पूरा पैदा किया, जहाँ पर व्यापार होता था पूरे महाभारत में। तो महाभारत हमने बनाया क्योंकि सम्राट अशोक के समय हम ही महाभारत के लोग हुआ करते थे। तो पढ़े लिखे हम, राज दरबार में हम, शासन चलाने वाले हम, प्रधानमंत्री यानी कि राजा हम, शिक्षक हम, जो सारी चीज़ें बनाने वाले, इंडस्ट्री बनाने वाले लोग थे वो हम थे, तो व्यापार भी हम ही लोग थे। तो हर चीज़ किसान से लेके खेती से लेके सारी चीज़ हम करते थे। बम्मर तो सिर्फ़ याचक था, याचना करता था, याचक था। तो वो सारी चीज़ें चली कैसे गई, सब लोग कैसे चले गए? तो इसलिए जिन लोगों के पास थोड़ा बहुत है वो ये मान लें कि जब सम्राट अशोक के शासन के बाद में हमारा पूरा शासन, सत्ता, ज़मीन, जायदाद सब जा सकती है, तो अभी तो कुछ है भी नहीं। एक आध किसी के पास मकीन मकान होगा, दो चार बीघे ज़मीन होगी, ये ज़्यादा दिन नहीं टिकने वाली है। जब भूखे मरोगे तो क्या करोगे, इसको बेचोगे औने पौने दाम में और फिर से खा जाओगे, फिर क्या करोगे? तो ये चली जाएगी। क्योंकि सम्राट अशोक के बाद में हमारा शासन पूरा हज़ार बारह साल तक रहा और लगभग 500, 600, 700 साल पहले तक हम राजा थे। फिर अचानक से हमारा संघ टूट गया। हमारी शिक्षा नहीं गई पहले, हमारा व्यापार पहले नहीं गया, हमारी सुरक्षा कवच जो था, जो संघ था, वो चला गया और हम 6700 टुकड़ों में बटने लगे। एक के दो, दो के चार, चार के आठ, आठ के सोलह, सोलह के बत्तीस के चौसठ के, ऐसे टुकड़े टूटते गए हमारे और 6743 जातियों में हम जाके रुके। इससे ज़्यादा भी हो सकती है, इससे कम भी हो सकती है, मगर सरकारी आंकड़ा यही है। तो हमारे संघ के 6743 टुकड़े हो गए। उस टुकड़ों से क्या हुआ कि हम सारे अलग अलग हो गए और एक दूसरे से लड़ने लगे। एक दूसरे की मदद करने की बजाय, एक दूसरे को ये जानने की बजाय कि हम तो समण हैं और सारे के सारे एक ही परिवार के लोग हैं। शिक्षा चली गई तो इतिहास चला गया, तो जानकारी चली गई, तो भूखे मरने लगे तो लड़ने ज़्यादा लगे। उस लड़ाई की वजह से जो हमारा सारा गया, सिर्फ़ संघ टूटने की वजह से, तो शिक्षा भी चली गई, तो व्यापार भी चला गया, तो दुकानें भी चली गई, एक एक चीज़ हमारी चली गई। फिर हमारा संघ वापस आने लगा। संघ वापस आया जब बाबा साहब Ambedkar ने पुराना इतिहास पढ़ा, किताबें देखी, खंगाली, तो उन्होंने फिर भारत को, जो टुकड़ों में बटा हुआ भारत था, हज़ारों जो स्टेट है उनमें बटा हुआ जो भारत था, उसको भारत गणराज्य संघ बनाया और पुराना नियम फिर दोबारा से लाया। तो पुराना नियम फिर दोबारा से लाने से, हमारा संघ बनने से उन्होंने सबसे पहले हमारे 6743 टुकड़ों को तीन जगह इकट्ठा किया। एक जगह इकट्ठा होना मुश्किल था क्योंकि कुछ लोगों के पास कुछ नहीं था, ना उनके पास में इज़्ज़त थी, ना पैसा था, ना पढ़ाई थी, ना लिखाई थी, ना खेत था, ना खलियान था। उनकी अलग सूची बनाई, कैटलॉग बनाई, उसको शेड्यूल कहा गया और कास्टों का नाम दिया गया था, इसलिए उस कुछ कास्टें उसमें रख दी गई। कुछ कास्टें, कुछ लोगों को जो ट्राइब्स लोग थे, जो जंगलों में रह रहते थे, उनका शेड्यूल बनाया, उनकी सूची बनाई, उनको एक साथ बाँध दिया और जो बचे उनको अदर्स बोल दिया। चूँकि वो पिछड़े थे, बैकवर्ड थे, सारे ही बैकवर्ड थे, जो रह गए उनको अदर बोल दिया, यानी कि अदर बैकवर्ड। तो तीन बैकवर्डों के तीन हिस्से बाबा साहब Ambedkar ने कर दिए। तो बाबा साहब Ambedkar ने दुनिया का चमत्कारिक काम किया। जो लोग कहते हैं कि ये इकट्ठे नहीं हो सकते, इनकी cast कभी खत्म नहीं हो सकती, उन्होंने cast भी खत्म की, उन्होंने इकट्ठा भी किया और हमको नया नाम दिया एस सी, एस टी और ओबीसी।
ये काम जो लोग कहते हैं कि कभी हम इकट्ठे नहीं हो सकते, वो बाबा साहब Ambedkar को अच्छी तरह से पढ़े। बाबा साहब Ambedkar ने 6743 जातियों पर काम नहीं किया। बाबा साहब Ambedkar को मजबूर किया गया कि cast खत्म ना हो। कैसे मजबूर किया गया? बाबा साहब Ambedkar ने कहा कि मेरे जो लोग हैं वो अपने लोगों को चुनेंगे और वो यहाँ पार्लियामेंट के अंदर अपने नियम खुद बनाएँगे। इसको सेपरेट इलेक्टोरल बोला जाता है। ये बात बाबा साहब Ambedkar ने, अकेले बाबा साहब Ambedkar ने पूरी पूरी अंग्रेज़ों के सामने रखी, उनको समझ में आ गया कि भाई इनके लोग ही आएँगे, इनके लोग ही चुनेंगे, इनके लोग ही जजमेंट करेंगे, तो उसमें दिक्कत क्या है? जब इन लोगों को खुद अपना उद्धार करना है, खुद अपने पैरों पर खड़ा होना है, खुद अपना नियम खुद बनाना है तो बनाए, इससे अच्छी क्या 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 बात होगी? और इसको बोलते हैं सेपरेट इलेक्टोरल, यानी कि अलग से अपने लोगों को चुनना। उसका फ़ायदा ये था कि जिसको हम चाहेंगे उसको चुनेंगे। आज के समय जैसे पार्टियाँ जिसको खड़ा करती हैं उसको चुनना पड़ता है, वो बाध्यता नहीं थी। मगर बाबा साहब अकेले थे उस युद्ध में और दुश्मन बहुत ज़्यादा थे। उनको ये पता था कि अगर इन लोगों ने अपने नियम खुद बनाने शुरू कर दिए, जैसे संघ में पहले बनते थे, जैसे समण संघ में आज बनते हैं, तो ये तो फैसले अपने अपने आप करेंगे, फिर ये हमको तो मुखिया बनाएँगे नहीं। जैसे इस समण संघ के अंदर सारे नियम समण संघ के हम ही लोग बनाते हैं जो S C S T OBC हैं, बाहर का कोई आदमी इसमें एंटर नहीं कर सकता। इसमें रिस्ट्रिक्टली मना है कि समण के अलावा किसी की मेंबरशिप कभी ज़िंदगी में रहेगी नहीं, या कोई कुछ भी है। तो वैसे ही बाबा साहब ने वही नियम वही नियम वहाँ से उठाया समण संघ से और सेपरेट इलेक्ट्रोल का नियम हमारे लिए बना के दिया। वो समण संघ का नियम था, अपने लोग अपना नियम बनाए। मगर वो जानते थे कि समण संघ का नियम अगर पार्लियामेंट में चला गया तो कितनी बड़ी मुसीबत होने वाली है, ये तो हमारे हाथ से गए। इसलिए एक बूढ़ा आदमी खा खा कभी ज़िंदगी में वो पूरा उसने भूख हड़ताल की नहीं, मगर बाबा साहब के अगेंस्ट में भूख हड़ताल बैठ गया और एक माहौल बनाया गया बाबा साहब को डिफेम करने का, उनको धमकाने का, और बाबा साहब को थ्रेट दी और बाबा साहब को ब्लैकमेल किया। और ब्लैकमेल करने के बाद उनसे एक ज़बरदस्ती का समझौता करवाया, ब्लैकमेलिंग का समझौता, जिसके तहत में सेपरेट इलेक्ट्रोल वापस लिया गया और उसके बदले में ये आरक्षण, नौकरियों का आरक्षण और जो पार्लियामेंट का आरक्षण है ये दिया गया। ये ज़बरदस्ती का फार्मूला क्यों, ये क्यों था, ये ये जजमेंट इलीगल क्यों था, ये जो समझौता हुआ ये इलीगल आज भी इलीगल है, क्योंकि बाबा साहब ने जो आर्गुमेंट किया था वो अंग्रेज़ों से किया था। तो पार्टी कौन था? बाबा साहब Ambedkar पार्टी थे और अंग्रेज़ पार्टी थे, और तो उन्होंने अंग्रेज़ों ने दिया, यानी गवर्नमेंट ने दिया, तो गवर्नमेंट से समझौता हुआ बाबा साहब का। मगर बाद में जो समझौता हुआ, पूना पैक्ट जो हुआ, वो गवर्नमेंट के साथ नहीं था, वो इंग्लिश गवर्नमेंट के साथ नहीं था, वो अंग्रेज़ों के साथ नहीं था, वो बाबा साहब से ज़बरदस्ती साइन करवाए गए। कौन? एक आदमी जिसका कहीं गवर्नमेंट में नाम नहीं, निशान नहीं, जिसके पास कोई पोस्ट नहीं और जिसको बाबा साहब ने कभी मान्यता दी नहीं, और वो समझौता आज भी इलीगल है, क्योंकि वो ब्रिटिश गवर्नमेंट और बाबा साहब के बीच का समझौता नहीं है। वो गांधी के और बाबा साहब के जबरन हस्ताक्षर किया वो है, इसलिए पूना पैक्ट इलीगल है, आज भी इलीगल है। मगर आप इसे तब तक इलीगल नहीं कह सकते जब तक संघ ना हो, क्योंकि बाबा साहब के पीछे अगर संघ खड़ा हुआ होता तो फिर ये पूरा पैक्ट नहीं होता, फिर तो सेपरेट इलेक्टोरल होता और संघ का सिद्धांत चलता। तो संघ का सिद्धांत तब नहीं चला क्योंकि बाबा साहब के पीछे संघ नहीं था। इसलिए कोई ये सोचे कि मैंने कुछ पैसे कमा लिए, मेरे तो जायदाद है, ज़मीन है, बड़ा आदमी हो गया, पढ़ गया, लिख गया, बच्चे पढ़ गए, लिख गए, पढ़ रहे हैं, तो डिमोशन हो रही है। जिसकी नौकरी आईएएस की लगी है उसके बच्चे आईएएस नहीं बन पा रहे क्योंकि वैकेंसी खत्म है। जिसके बच्चे डेवलपमेंट अफसर बन गए उसके बच्चे डेवलपमेंट अफसर नहीं बन पा रहे क्योंकि वैकेंसी खत्म है। जिसके बच्चे बैंक, जिसकी बैंक में नौकरी लग गई और बैंक में मैनेजर बन गए, उनके बच्चे बैंक में मैनेजर नहीं बनने जा रहे। होना तो ये चाहिए था कि अगर बैंक में मैनेजर है तो वो बड़े बैंक का मैनेजर होना चाहिए, विदेश के बैंक का मैनेजर होना चाहिए। और स्थिति ये आ गई है कि अब यहाँ क्लर्क भी नहीं बनने जा रहे। तो बाबा साहब जो लेके आए थे, जो ग्राफ ऊपर चढ़ा था वो नीचे आ गया और नीचे आता जा रहा है। और ये ज़मीन में जाएगा, ज़मीन के नीचे जाएगा ग्राफ, अगर आप लोग नहीं संभले और आप लोग अगर नहीं इकट्ठे हुए तो जितने ये संगठन हैं जिनको भीख लेने की आदत पड़ गई है, वो हमारी मौत का कारण है। ठीक वैसे जैसे अपने शराबी भाई को हम पैसा देते हैं, ये सोच के कि हमारा भाई है, प्यार है, दे दो उसका पैसा, कुछ काम आएगा, काम नहीं आ रहा है, वो शराब में जा रहा है, भाई शराब पी पी के मरता जा रहा है और हमारी ज़िम्मेदारी ये है कि हमको बचाना चाहिए, हम उसको उल्टा और पैसा दे रहे हैं। हम उससे कभी ये पूछते हम कभी उससे ये पूछते नहीं है कि भाई ये जो तू पैसा लेके जा रहा है, तू इससे शराब पिएगा या तू इससे इलाज कर कराएगा।
म्यूट हो गया सर।
हम उससे कभी नहीं पूछते, क्योंकि हम कभी पूछते नहीं, इसलिए वो शराब पे शराब पिए जा रहा है, शराब पे शराब पिए जा रहा है। तो कैसे शराब पिए जा रहा है? जितने हमारे लोगों ने प्रयास किया वो अच्छे मन से आए, उन्होंने, उनको समझ नहीं थी कि संघ बनाना चाहिए या संगठन, तो उन्होंने एक ही काम के हज़ारों संगठन बना दिए। यानी सामाजिक क्रांति करने के हज़ारों संगठन हैं, राजनीतिक क्रांति करने के हज़ारों संगठन हैं, जो बिज़नेस का काम करने वाले हैं उसके सैकड़ों संगठन बन गए हैं, जो ये लड़कों के दलबल हैं वो हज़ारों प्रकार के हैं, जो सरकारी कर्मचारियों के संगठन है वो हज़ारों हैं। भाई हज़ारों जो होते हैं वो टुकड़े होते हैं, संगठन नहीं होता कभी। इस बात को समझे अच्छी तरह से कि अगर मैं एक तरबूज के एक हज़ार टुकड़े कर दूँ तो वो टुकड़े कहलाएँगे, तरबूज तब कहलाएगा जब वो इकट्ठा होगा। तो सारे इकट्ठे होंगे तो संघ बनता है, और छोटे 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 टुकड़े कर दोगे तो बेशक उसको संगठन कहते रहो, वो टुकड़े हैं, वो हमारे संघ के और हमारे टुकड़े हैं। पहले हमारे संघ के 6743 टुकड़े हुए, जिसको जातियाँ बोलती हैं। अब हमारे संघ के चार लाख एक्टिव टुकड़े संगठनों के नाम से हैं, हैं तो हमारे ही, भाई सारे मिलके हम ही तो हैं, हमारे टुकड़े कर लो, या तो उनतीस लाख संगठन बना लो, या छह हजार सात सौ तैतालीस जाति बना लो, या चार लाख एक्टिवेट संगठन बना लो, या हजारों पार्टियाँ बना लो, या हजार जो सांस्कृतिक के या संस्कार के जितने भी संगठन है वो वो बना लो। बन तो हम में से रहे हैं, तो हम इकट्ठे कहाँ हैं? कोई व्यक्ति कहता है बड़े प्यार से, नहीं संगठन कुछ तो कर रहे हैं, संगठन ठीक है, देखो हम तो उस संगठन के साथ भी हैं, उस संगठन के साथ भी हैं, ये संगठन भी है, वो संगठन भी है। अरे भाई आप संगठनों के नहीं हो, आप अपने शरीर के टुकड़ों के साथ हो, आप अपने बच्चों के टुकड़ों के साथ हो, आप अपने समाज के, अपने संघ के टुकड़ों के साथ हो। ये टुकड़े हैं, इनको समझो भाई, जातियाँ भी टुकड़े हैं और ये जो संगठन है वो भी टुकड़े हैं। हम इकट्ठे कभी हुए नहीं। हम इकट्ठे तब हुए जब ashok का समय था, और जब इकट्ठे हुए संघ में थे तब cast नहीं थी भारत के अंदर, क्योंकि cast का टुकड़ों का नाम cast है, हमारे टुकड़ों का नाम cast है। तब संघ था, और तब संघ था तब हम राजा थे। और जब बाबा साहब ने फिर दोबारा से हमको इकट्ठा करके तीन टुकड़ों में इकट्ठा कर दिया तो थोड़े से राजा हम बने, थोड़े से राजा बने। तो कोई मंत्री मंत्री बन सकता है, कोई नौकरी में बढ़िया भी जा सकता है, कोई सबका कोई बिजनेस भी कर सकता है, वो सारे अधिकार आए। मगर फिर हमारे टुकड़े हो गए। अब इतने सारे टुकड़े, और खुद हमारे ही लोगों ने टुकड़े किए, और उसके जिम्मेदार वो लोग नहीं है जो संगठन में टुकड़े बना रहे हैं, हम जिम्मेदार हैं, क्योंकि हम उनकी रसीद कटवाते हैं, उनको पैसा देते हैं। वो पैसा हमें ही मार रहा है। जैसे जैसे हम उनको देते जा रहे हैं वैसे वैसे और वो बड़े भिखारी होते जा रहे हैं, और जितने बड़े वो भिखारी होते जा रहे हैं उतना बड़ा ही वो हमको भिखारी बनाते जा रहे हैं, क्योंकि वो कभी खड़े ही नहीं हो सकते, उनको मांगने की आदत पड़ गई है। ये ठीक वैसे जैसे भाई को अगर ठीक करना है तो उसकी शराब बंद कर दो, वो ठीक हो जाएगा, वो अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा। वैसे ही आपको उनकी शराब बंद करनी पड़ेगी। अगर उनकी शराब बंद नहीं करोगे तो आपके बच्चे तो गए, उनको कोई नहीं रोक सकता। किसी को यकीन ना हो तो परिणाम देख ले, और अगर अभी भी यकीन ना हो तो दस पांच साल और रुके। दस पांच साल में अगर पीछे हांडी और पीछे झाड़ू और आगे हांडी ना आ जाए तो बता देना, क्योंकि वो इंतजाम हो चुका है। आप करोगे क्या? कोई बहुत बुद्धिमान आदमी होगा, कोई बहुत जानकार होगा, कोई बड़ा लर्नड आदमी होगा, तो हमें बता दे कि भाई तू करेगा क्या? तू बहुत पढ़ लिख लेगा तो नौकरी कहाँ करेगा? यूनिवर्सिटी है नहीं, कॉलेज तुझे लेगा नहीं, हमारे लोगों के पास में पैसे होंगे नहीं, किसको पढ़ाएगा, किसको पैसा लेगा? कोई बहुत बड़ा अफसर होगा तो बताए वो करेगा क्या? जब डिपार्टमेंट नहीं है तो बड़ा अफसर कहाँ से बनेगा, तो नौकरी कहाँ से? डिपार्टमेंट तो बचाया नहीं और पढ़ के अफसर बन गया तो अफसर जाएगा कहाँ? कोई बहुत बड़ा वकील है और कोई वकीलात पढ़ रहा है तो करेगा क्या? कोर्ट तो किसी काम की रहेंगी नहीं, कोर्टों में तो उसका कोई वर्चस्व रह जाएगा नहीं, कोर्ट में तो उसका कोई जजमेंट है नहीं, कोई जज उसका बैठा नहीं, तो करेगा क्या? तो खेत नहीं तो खलियान नहीं तो दुकान नहीं तो करेगा क्या? और ये इतनी बड़ी जनसंख्या है जिसको 120 करोड़ करोड़ बोलते हैं, अगर इसमें खाली हम समर संघ में शेड्यूल cast को भी बोले तो शेड्यूल cast की संख्या भी 30 करोड़ से ऊपर है, तो 30 करोड़ लोग करेंगे क्या? तो अभी टाइम है, क्योंकि अभी संविधान कहता है।
कि अगर मेरे साथ सारे खड़े हो जाओ तो जो चाहो वो कर लेना, जैसे चाहो वैसे कर लेना, जो नियम चाहे वो बना लेना, जितनी नौकरी चाहिए उतनी नौकरी ले लेना, चाहे सरकारी चाहे प्राइवेट, चाहो तो प्राइवेट में रिजर्वेशन भी ले लेना। तो मेरे साथ खड़े हो जाओ तो फिर पंद्रह पैसे में स्कूल में पढ़ लोगे, मेरे साथ खड़े हो जाओ तो फिर फ्री में डिग्री कर लोगे, मेरे साथ खड़े हो जाओ तो फिर डॉक्टर बन जाओगे फ्री में, मेरे साथ खड़े हो जाओ तो सारे अधिकार मिल जाएँगे। क्योंकि वी द पीपल संविधान की पहली लाइन है। संविधान कहता है कि मैं वी द पीपल के लिए काम करता हूँ, मैं थोड़े से आई द पीपल के लिए काम नहीं करता। तो लोग कहते हैं कि ऐसा कैसे हो जाएगा, अगर नेता नहीं होंगे, राजनीति नहीं होगी तो कौन सुनेगा? तो किसानों की भैया कैसे सुन ली, कैसे किसान बच गए, कैसे संविधान ने उनकी बात मानी? व्यक्तियों ने, जो लोग थे उन्होंने तो एक साल तक बात नहीं मानी, और अल्टीमेटली संविधान की ताकत थी कि जो बत्तीस किसान जो संगठनों में थे, जब वो एक साथ इकट्ठे संघ बन गए तो संविधान को उनकी बात माननी पड़ी और दुनिया को ये पता चला कि भारत के संविधान में अभी भी ताकत है और कोई नेता उनके साथ नहीं और कोई पॉलिटिकल पार्टी उनके साथ नहीं, वो अपने संवैधानिक अधिकार के लिए सिर्फ बैठे रहे। ऐसा ही दो अप्रैल अट्ठारह को वाकया हुआ जब हमारे लोग सड़क पर आ गए और सड़क पर आकर खाली इकट्ठे हुए तो संघ में आ गए तो उनका अधिकार बच गया। तो जो लोग संघ में रहते हैं उनके अधिकार नहीं जाते, उनकी पिटाई नहीं होती, उनकी मूछ नहीं कटती, उनकी हत्या नहीं होती, उनकी लड़कियों के साथ बलात्कार नहीं होते, उनकी जमीनें नहीं छिनती, उनकी जायदाद नहीं छिनती। तो भारत में क्या दुनिया में देख लो, चलो भारत में देख लेते हैं। जो सिख हैं दो करोड़ हैं मगर संघ में हैं, उनके साथ कोई अत्याचार नहीं होता, वो अत्याचार करते हैं। जो मुस्लिम हैं वो संघ में हैं, वो भूखे हैं, कम पढ़े लिखे हैं, बिना पढ़े लिखे हैं, कोई बड़ा काम नहीं उनके पास में, सब मजदूर टाइप के लोग हैं, लोहार टाइप के लोग हैं, पर उनके साथ बलात्कार नहीं होता, उनकी पिटाई नहीं होती, उनको कोई धमका नहीं सकता, उनको कोई मार नहीं सकता। जो जैन लोग हैं वो भी थोड़े थोड़े से हैं, वो इकट्ठे हैं, उनके वो राजा बने घूम रहे हैं। जो पारसी लोग हैं वो भी थोड़े से हैं, वो राजा बने घूम रहे हैं। जो क्रिश्चियन लोग हैं वो भी थोड़े से राजा बने घूम रहे हैं। और हम तीस करोड़ हैं और अलग अलग घूम रहे हैं और रोज पिट रहे हैं, हर आदमी पिट के चला जाता है हमको। कहीं कहीं बलात्कार हो रहा है, कहीं कहीं पिटाई हो रही है, कोई कहने वाला नहीं, कोई सुनने वाला नहीं, और कोई कहेगा भी नहीं। क्यों नहीं कहेगा? क्योंकि जो अलग अलग रहते हैं उनकी तो पिटाई होती है, वो तो मारे जाते हैं। ये प्रकृति का नियम है। शेर कितना भी ताकतवर हो, अगर जंगल में अकेला घूमेगा तो कुत्तों का झुंड जो संग में है उसका शिकार कर लेगा। हाथी कितना ही ताकतवर हो, अगर अकेला घूमेगा तो जो शेरों का झुंड होगा जो संग में रहता है वो उसका शिकार कर लेगा। तो छोटा हो या बड़ा हो इससे फर्क नहीं पड़ता, संग में इकट्ठा कौन है वही ताकतवर है। मधुमक्खी बहुत छोटी सी है, अगर एक आदमी से चुपट जाए और सारी काट जाए तो आदमी मर जाता है, जानवर मर जाता है खाली मधुमक्खी से। चींटी भी अगर दस पंद्रह बीस एक साथ चुपट जाए तो आदमी यही परेशान होता है कि कौन सी चींटी को मारूं, कहाँ मारूं, कैसे मारूं।
ये संघ की ताकत के नियम है। इसलिए जो मैंने अभी यहाँ आपको बताया था कि जो जीव होते हैं, उनकी जो चौथी रिक्वायरमेंट होती है, वो होती है संघ, जिससे उनको संरक्षण मिलता है, जिससे वो जीवित रहते हैं। हमको जीवित रहना है, हमको आगे भी बढ़ना है। इसलिए हमारे पास में एजुकेशन है या नहीं है, ये बात की बात है। हमारे पास पैसे हैं या नहीं है, ये बात की बात है। हमारे पास कपड़े हैं या नहीं है, बात की बात है। हमारे पास खेत खलियान और ज़मीन जायदाद, दुकान मकान है या नहीं, ये बात की बात है। पहली बात है कि हम जीवित कैसे रहे और आगे कैसे बढ़े, उसके लिए इकट्ठा होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम इकट्ठे हो जाएँगे तो संविधान हमारे संरक्षण में आ जाएगा। अभी संविधान है तो हमको सब कुछ मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा जब तक संविधान है। और संविधान हाथ से चला गया तब भी हमें इकट्ठा होने का लाभ होगा, मगर बहुत थोड़ा सा होगा। क्यों होगा? क्योंकि संविधान हमारी तुरंत बात को सुन लेगा। हम अभी इकट्ठे हो जाएँ, आज इकट्ठे हो जाएँ, नौ बज के उनतालीस मिनट पर इकट्ठे हो जाएँ, संविधान को बता दें हम कि हम इकट्ठे हैं, तो नौ बज के चालीस मिनट पर जितने हमारे अधिकार गए वो वापस आ जाएँगे। मगर संविधान अगर देश में लागू नहीं होगा और हम नौ बज के चालीस मिनट पर इकट्ठे हों, तो फिर जो सत्ता चलाएगा वो तो राजा है, वो तो व्यक्ति है, उसकी मर्ज़ी है, वो हमारी बात माने या ना माने उसकी मर्ज़ी है। संविधान में तो माननी पड़ेगी, तो देर हो सकती है, सबेर हो सकती है, हो सकता है बात ना ना भी मानी जाए। इसलिए संविधान के रहते हुए, और संविधान कितने दिन तक रहेगा कितने दिन तक नहीं रहेगा, ये सब आप अच्छी तरह से जानते हैं। इसलिए जितनी जल्दी हम जुड़ेंगे उतनी जल्दी बच्चों को बचा लेंगे, जितनी जल्दी हम जुड़ेंगे उतनी जल्दी हम अपने अधिकारों को बचा लेंगे। अभी नौकरियाँ जानी शुरू हुई हैं, सारी गई नहीं है, मगर हम जुड़ जाएँगे तो जो गई नौकरियाँ हैं वो भी वापस आ जाएँगी। एक कागज पे हस्ताक्षर करने से नौकरियाँ जाती हैं, एक कागज पे हस्ताक्षर करने से आ जाती हैं। ये जितने बैंक थे बाबा साहब Ambedkar के संविधान से पहले ये सारे के सारे प्राइवेट थे, जैसे आजकल प्राइवेट बैंक आ गए हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सिर्फ एक, एक आदेश जारी किया था कि आज के बाद में सारे के सारे जो प्राइवेट बैंक हैं वो खत्म किए जाते हैं और सारे बैंक गवर्नमेंट के होंगे, सारे गवर्नमेंट के हो गए। तो एक आदेश से चीजें पलट जाती हैं। जितनी भी डिपार्टमेंट बिके हैं, जो डिपार्टमेंट चले गए हैं, जिनमें नौकरियाँ चली गई हैं, वो कहीं बाहर नहीं गई हैं, उन्हें कोई उठा के बाहर नहीं ले गया, वो सिर्फ नाम बदला है। एक ऑर्डर, एक साइन से वो वापस आ जाएँगे, सारे के सारे जो लोगों को निकाला गया वो वापस आ जाएँगे। तो एक ऑर्डर से पब्लिक सेक्टर की बहुत सारी यूनिटें बन जाएँगी जिनमें नौकरियाँ मिलेंगी, और एक ऑर्डर से आपको कुछ भी हो सकता है। मगर ये ऑर्डर होगा तब जब आप संविधान की बात मानेंगे और आप इकट्ठे होंगे। अगर आप इकट्ठे नहीं होते हैं तो फिर तो आपका मरना तय है, क्योंकि जो लोग स्कैटर्ड होते हैं, जो लोग बिखरे हुए होते हैं, वो जंगल में मारे जाते हैं। कभी ना कभी, कभी अजगर खा जाएगा, कभी शेर खा जाएगा, कभी भूख से मर जाएँगे, कभी बारिश से मर जाएँगे, कभी दलदल में फंस जाएँगे, कभी पेड़ से गिर जाएँगे, कभी मच्छर खा जाएँगे, कभी कीड़े खा जाएँगे। अकेले को तो कोई ना कोई, कोई ना कोई दबोच लेता है, प्रकृति का नियम है। इसलिए बाबा साहब Ambedkar ने हमको तीन हिस्सों में जोड़ा S C S T OBC और हमको तीनों हिस्सों जोड़कर एक हिस्सा बनाना है, समण संघ। तो समण संघ के बड़े प्यारे प्यारे और छोटे छोटे नियम हैं। एक तो यहाँ कभी ज़िंदगी में पब्लिक से पैसा नहीं लिया जाएगा, क्योंकि पहले भी नहीं लिया जाता था। ये समण संघ बुद्ध से पहले का संघ है। तो यहाँ व्यक्ति नहीं पैदा करते, यानी व्यक्ति नेता नहीं हो सकता। समण संघ का कभी व्यक्ति नेता नहीं होता तो समण संघ का नेता समण संघ ही होता है। तो आजकल हमारा संविधान है तो संविधान, समण संघ में जो बात लिखी हुई है वो संविधान में तो संविधान हमारा नेता है। तो समण संघ के अंदर किसी भी हालत में कोई भी जो फैसला होगा वो संघ ही करेगा, व्यक्ति कभी फैसला कर नहीं सकता। तो इसलिए फैसले को गलत होने की कोई उम्मीद नहीं है, यानी फैसला हमेशा ठीक ही होगा, ये गारंटी है इस बात की, क्योंकि आधे लोग चाहिए कम से कम, आधे लोग उसको फैसले को मानेंगे तो वो फैसला माना जाएगा। तो समण संघ के अंदर ना कोई छोटा है और ना बड़ा है। तो यहाँ सब एक दूसरे को सर कह के बोलते हैं और महिलाओं को बहन जी कह के बोलते हैं। तो यहाँ कोई भी आदमी आ जाए तो समण संघ के लोग ज़मीन पे बैठते हैं, ना तो मंच है, ना माला है, ना माइक है, तो समण संघ में होता ही नहीं। तो यहाँ भी यहाँ भी नहीं होता। तो यहाँ मीटिंग में सब लोग अपना खाना लेके आते हैं, मगर खाना लेके आते हैं मगर अलग अलग नहीं खाते, सारा खाना एक साथ मिलाया जाता है, तो वो खाना संघ का हो गया, समाज का हो गया, फिर खाते हैं उसमें से सबको बराबर मिलता है। तो ये पुराना नियम है कि कोई आदमी कितनी मेहनत करे मगर भूखा कोई नहीं सोएगा, मिलेगा सबको। ये संतों ने नियम बहुत बनाए हमारे, और ये हमारे पुराने नियम है कि जो कोई काम ना भी कर रहा है तो कोई बात नहीं, खाना उसको मिलता है। तो संघ में भी वही नियम है कि सब खाना लाएँगे। अगर मान लो दस लोग खाना नहीं भी ला ला पाए, कहीं रास्ते से आ रहे हैं, कोई बात हो गई, चीज हो गई, तो भूखे नहीं जाएँगे। समण संघ के सारे लोग मिलके खाना खाएँगे, तो उसमें खाना उसको मिलता है। तो समण संघ में आना जाना भी अपने आप अपने आप है। यानी आप किसी की कार में जाएँगे आएँगे तो आपको कार वाले को पूरा पैसा जो उसका होता है उसका जितना हिस्सा आपके हिस्से में आता है, टोल टैक्स वगैरह का, वो सब देना पड़ेगा, या अपने वाहन से जाओ। तो यहाँ कोई किसी की रोटी नहीं खाता, सब संगी खाते हैं या अपनी खाते हैं। तो यहाँ कोई किसी से झुकता भी नहीं है, सब सही बात करते हैं। यहाँ किसी को ऐसा भी अलाउ नहीं है। तो यहाँ ना किसी को पैसा देते हैं और ना पैसा लेते हैं। यानी समण संघ खुद पैसा भी नहीं लेता और बार बार ये कहता है कि भैया ये पैसा किसी को दो भी मत, ये पैसा हमारे बच्चों के लिए जहर हो रहा है, हमारा काम नहीं बनना है, काम खराब हो रहा है। तो समण संघ के अंदर ना कोई जात है, ना पात है, ना भेदभाव है, यहाँ हर व्यक्ति आ सकता है। तो इसकी सदस्यता भी बड़ी कमाल की है। यहाँ कोई अकाउंट ज़िंदगी में बनेगा ही नहीं। समण संघ की कभी रजिस्ट्री नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती भाई? रजिस्ट्री किस बात की होती है? रजिस्ट्री होती है मालिकाना हक की। कोई आदमी अपनी कार की रजिस्ट्री कराएगा, कोई खेत की रजिस्ट्री कराएगा, कोई मकान की रजिस्ट्री कराएगा, तो रजिस्टर्ड कहते हैं ना, बड़ा दम लगा कहते हैं जी हमारी संस्था तो रजिस्टर्ड है। अरे रजिस्टर्ड नहीं है भैया, मालिकाना हक तेरे पास है तो इसका मालिक है, ऐसा बोल। तो समण संघ कभी रजिस्टर्ड नहीं हो सकता क्योंकि इसका कोई मालिक नहीं। ये तो समण संघ के सभी मालिक हैं, पूरा संघ इसका मालिक है। तो समण संघ के अंदर एक छोटी छोटी सी बातें कमाल की हैं कि समण संघ हर व्यक्ति को पूरा मौका देता है। यहाँ 200 तैतीस लोग हैं, जिसमें जितना दम है वो उतना काम करे और वो उड़े जहाँ तक उसे उड़ना है, कोई नहीं रोक रोकेगा। यहाँ रोकने वाला कोई नहीं है, यहाँ काम बताने वाला कोई नहीं है। यहाँ तो आओ और अपना काम करते जाओ करते जाओ करते जाओ करते जाओ। यहाँ कोई किसी को नहीं रोकता, क्योंकि यहाँ कोई पद नहीं है, यहाँ कोई पद प्रतिष्ठा नहीं है, यहाँ कोई बीच की कुर्सी नहीं है, यहाँ कोई प्रेसिडेंट नहीं है और कभी ज़िंदगी में होगा भी नहीं। यहाँ तो सारे के सारे मेंबर हैं। तो समण संघ में मेंबरशिप जो होती है वो बाई बर्थ होती है, यानी कि भारत में या भारत के बाहर समण व्यक्ति एक बार पैदा समण संघ में हो गया, समण व्यक्ति पैदा हो गया, S C S T OBC है तो वो मेंबर हो गया, उसकी मेंबरशिप कोई नहीं हटा सकता, संघ हटा सकता है सिर्फ अगर वो संघ के विपरीत जाएगा, यानी कि पूरी सभा बैठेगी तो उसकी मेंबरशिप जा सकती है। तो यहाँ 232 लोग हैं, चाहे वो काम करें या ना करें, मगर समण संघ के मेंबर हैं। तो जो ज्यादा काम कर रहे हैं वो एक्टिव मेंबर हैं, जो काम नहीं कर रहे हैं अभी नहीं करें, बाद में करेंगे, करना तो पड़ेगा, इसके अलावा कोई तरीका है नहीं, तो वो नॉर्मल मेंबर हैं। तो यहाँ कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता, यहाँ कोई मेंबरशिप का ऐसा नहीं है। एक सीनियरिटी समण संघ में जरूर होती है, जो पहले काम करेगा वो ऊपर उसका नाम लिख जाता है कि ये उस दिन से काम कर रहा है, तो वो सीनियर मेंबर होता है। ये परंपरा पुरानी रही है, जो बाद में आते हैं वो बाद में, और वो इसलिए भी याददाश्त में क्योंकि यहाँ हिस्ट्री बन रही है, यहाँ बहुत सारे लोग हिस्ट्री लिख रहे हैं, कौन व्यक्ति कब जुड़ा, किसने कितना काम किया, कितना नहीं। क्यों? क्योंकि ऐसा देखा गया कि समण संघ के अलावा जितने भी संगठन में लोग काम कर रहे हैं, संगठन में काम कोई करता है, बाद में कोई और आ जाता है, कोई पैसा लेके आ जाता है, कोई कुछ आ जाता है, किसी का राइट चला जाता है, किसी का कुछ चला जाता है, कोई कुर्सी बैठ जाता है। तो यहाँ कोई कुर्सी वुर्सी राइट वाइट तो है नहीं, मगर इज्जत का मामला है कि इज्जत उसको ज्यादा मिलेगी जो पहले जुड़ता है। तो उसकी सीन, एक सीनियरिटी बनती है, वो सीनियरिटी पानीपत के हाउस से पास है और वो बुद्ध से पहले भी बनती थी कि ये है। तो यहाँ एज से फर्क नहीं पड़ता, कोई आदमी दस साल का जुड़ा और कोई आदमी पचास साल का जुड़ा और दोनों के दोनों पाँच तारीख को जुड़े तो दोनों की सीनियरिटी बराबर होगी, दोनों संघ की दृष्टि में दोनों बराबर जुड़े हुए हैं और बराबर हैं। कोई आदमी उनसे पहले जुड़ा हुआ है तो वो उनसे सीनियर होगा, चाहे भले ही उसकी उम्र आठ साल है, क्योंकि ये नियम है। काम की बात है, क्योंकि काम कब करना शुरू करेगा, जब से काम करना शुरू करेगा तब से उसकी एज यानी उसकी उम्र काउंट होती है, दिनों से नहीं, जीवित कौन कितने दिन रहा इससे नहीं, काम कितने दिन किया। तो यहाँ काम की वैल्यू है, काम जितना करेगा उतना अच्छा होगा। तो समण संघ में सारे नियम जितने भी बनते हैं वो सारे नियम समण संघ में लोग बैठ के बनाते हैं। तो लोग पूछते हैं जी पॉलिटिकल व्यू क्या है, पॉलिटिक्स में क्या करना है। पॉलिटिक्स में दो बातें समण संघ कहता है कि भाई सारे लोग इकट्ठे होकर आइए जितने सवर्ण हैं और ईवीएम को हटवा के आइए। और समण संघ कभी जिंदगी में पॉलिटिक्स में नहीं जाएगा। इसमें किसी व्यक्ति को जाना हो, दो को जाना हो, दस को जाना हो, बीस को जाना हो, तीस को जाना हो, तो वो फ्री है। समण संघ में कभी भी व्यक्ति कभी भी जा सकता है, मगर दोबारा अगर आएगा तो समण संघ उसको यस करेगा तब लेके आएगा। यानी सारे लोगों की सभा बैठेगी, कोई व्यक्ति छोड़ के चला गया तो उससे पूछा जाता है कि तुम क्यों चले गए थे। दस बार आ सकता है, दस बार जा सकता है। जाना व्यक्ति के खुद के हाथ में है और आना समण संघ के हाथ में है। समण संघ क्या डिसाइड करता है, पुराना नियम है, उसी के आधार पर चलता है। धीरे धीरे ये पुराने नियम बनते जा रहे हैं। अभी डॉक्टरों की मीटिंग हुई तो डॉक्टरों का अंतरिक्ष अंतर्गठिक चिकित्सक समर संघ बना है। अंतर्राष्ट्रीय का मतलब है अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय इंटरनेशनल मेडिकल का डॉक्टर्स का संघ बन गया, जिसमें साढ़े तीन सौ डॉक्टर करीब इकट्ठे हुए। उन लोगों ने वहां पैसा इकट्ठा करके वहां इकट्ठे हुए, उन्होंने अपना खाना वाना सब खुद खुद लाए, खुद खाए। समर संघ ने वहां देखा तो उनका एक अलग से घटक बन गया। तो अब ऐसा ही घटक वहां पर वकीलों का बनने जा रहा है, ऐसा इंजीनियरों का बनने जा रहा है, ऐसे टीचर्स का धीरे धीरे ये घटक बन जाएंगे तो समर संघ और बड़ा होगा। तो समर संघ का अल्टीमेट जो उद्देश्य है वो है सुख प्राप्त करना, अपने बच्चों का भविष्य प्राप्त करना, हर तरीके से प्राप्त करना, क्योंकि समर संघ में सब तरह के लोग आते हैं। समर संघ हर जगह है, हर व्यक्ति के अंदर है, सबको काम करना पड़ेगा। काम करेंगे तो जीतेंगे, काम नहीं करेंगे तो नहीं जीत सकते। कोई सौ दो सौ व्यक्ति काम करें, समर संघ चूंकि लाखों में चलता है, 120 करोड़ का है, इसलिए 120 करोड़ लोग काम करना पड़ेगा। आप इस विचारधारा को, इस कंसेप्ट को, पुराने कंसेप्ट को, बुद्ध से पहले के कंसेप्ट को जितना जल्दी लोगों तक पहुंचा सकते हैं उतना जल्दी हम जीत जाएंगे, और जितना देर से पहुंचाएंगे उतनी देर से हम हार जाएंगे। समय हमारे पास कम है, इसलिए हर व्यक्ति को काम करना पड़ेगा। जो व्यक्ति कंसेप्ट को समझ जाता है वो लगातार लगातार समझाए। समझना है, समझाना है, समझना है, समझाना है, समझना है, समझाना है। तन चाहिए और मन चाहिए और धन बिल्कुल नहीं चाहिए। कोई अगर समर संघ में कोई व्यक्ति ये कहे कि पैसे मांगे हैं तो उसके कान पे दो खींच के लगाइए, क्योंकि समर संघ जिंदगी में भी कभी भी we the people कभी भी पब्लिक से पैसे नहीं लेगा। यहाँ पैसे नहीं जोड़े जाते, यहाँ व्यक्ति जोड़े जाते हैं। जुड़ने की जिद है और हम इस जिद को बहुत जल्दी पूरा, सारे व्यक्ति काम कर रहे हैं और सब जोड़ने में लगे हुए हैं। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu.